वर्ण व्यवस्था किसने बनाई? संतों ने, भगवान ने, किसने?
गीता जी में इसका उत्तर आया है चौथे अध्याय में, वर्ण व्यवस्था ठाकुर जी, ये चतुर्वर्णम मया सृष्टा गुण कर्म विभाग स तस्य कर्तारमपि माम अकर्तारम अव्ययम, यानी चारों वर्ण की व्यवस्था ठाकुर जी ने बनाई है, भगवान ने बनाई है।
हम्म,
और सबके उसके गुण कर्म के विभाग से, उनके गुणों के अनुसार पहले गुण, हाँ जी, पहले विभाग से, पहले गुण शब्द आया।
कर्म के गुण कर्म विभाग
गुण का तात्पर्य यह है यानी उनके पूर्व जन्म जैसे गुण थे,
हम्म,
वो धार्मिक थे और परमात्मा को मानते थे, ज्ञान विज्ञान का विचार करने वाले थे वो, ज्ञान विज्ञान जी, जैसा कि गीता जी के आगे अठारहवें अध्याय में कहा गया है, ज्ञान विज्ञान आस्तिकम ब्रह्म कर्म स्वभावजम, यानी ज्ञान विज्ञान को सोचना, इन पे विचार करना, मंथन करना, क्या परमात्मा है, जीव क्या है, ये जगत क्या है, ऐसे विचारों के जो होते हैं उनको स्वभाव से, गुण से ब्रह्म कहा गया है, ब्राह्मण कहा गया है।
जैसे गुण ब्राह्मण,
तो ऐसे जिनके पूर्व जन्म में विचार थे, ऐसे जो क्षत्रिय कर्म जिनके थे, उनको इस अगले जन्म में फिर क्षत्रिय घर में जन्म दिया जाता है।
और जिनके व्यापार बिजनेस लेन देन के विचार, अच्छा कमाएं अच्छा खाएं ऐशो आराम करें, ऐसे विचार थे, वो कहलाए वो वैश्य।
जी जी, वैसे कृषि गौरक्ष वाणिज्य
और अब कृषि गोरक्षा आदि। और साथ में जिनके सेवा करने के विचार थे, माता पिता की सेवा, जीवों की सेवा, सबकी हम सेवा करें, दिन रात सेवा करें और उस सेवा से जो भी मिले उस अपना गुजारा करें। और ये सबसे ऊंची वृत्ति है, सबसे ऊंची, राम सेवकों में सबसे ऊंचा सेवक कौन है सब जानते हैं, हनुमान जी। तो सेवा की वृत्ति बहुत ऊंची, सारा सृष्टि सेवा के ऊपर ही टिकी है। शूद्र को छोटा मत मानो। फिर शूद्र क्यों कहा गया? क्यों शूद्र का अर्थ छोटा होता है, वो इसलिए कहा गया है सारा सिर हमारा पांव पे टिका है और जिधर भी सिर को ले जाना है तो पांव ही आगे बढ़ाएंगे। तो ये सबसे नीचे होते हैं, इसलिए नीचे का मतलब नीच हरकत कर, गलत काम करने वाला नहीं होता। ये सेवा भाव जिनके भीतर है, और हम यही सिखाते हैं सेवा भाव। तो सेवा भाव जिनके भीतर है कि हम सबकी सेवा करें, सबकी सेवा करने का भाव जिनके भीतर है। और यह है कि हमको पढ़ लिख के क्या करना, हमको तो सेवा करनी ना, हम सेवा तो बिना पढ़े लिखे भी करेंगे, हमें पढ़ाई लिखाई से मतलब क्या है, हम सेवा करेंगे। तो जिनके मन में सेवा की वृत्ति है तो वो शूद्र उनको माना गया। शूद्र का मतलब जिससे पांव सबसे नीचे है, लेकिन पांव को हम नीच नहीं कहेंगे, नीचे कहेंगे, समझना बात को। और जय पांव में धूल मिट्टी सब लगती है, गंदे भी हो जाते हैं पांव, इसलिए पांव को धोते हैं। और इन पांव कितनी महिमा, आप संत के और सिर को टच नहीं कर सकते, पांव को ही टच कर सकते हैं, छूते हैं पांव को। भगवान के भी चरणों की पूजा होती है, इन चरणों से गंगा जी निकली है और भगवान ने कहा शूद्र मेरे चरण हैं, शूद्र मेरे चरण हैं, ब्राह्मण मेरा मुख है, क्षत्रिय मेरे हाथ हैं।
चरणामृत लेते हैं।
सुरक्षा की जब बात आती है वहां पांव सुरक्षा नहीं करेंगे, वहां हाथ सुरक्षा करेंगे। और जब बात ज्ञान की आती है तो वहां पर मुख ही ज्ञान देगा, ये हाथ ज्ञान नहीं देंगे, मुख ज्ञान देगा। इसे ज्ञान देने में ब्राह्मण मुख से है, यहाँ इशारा किया भगवान ने, मुख का काम ब्राह्मण करते हैं और क्षत्रिय ये हाथ मेरे हैं, और पेट खाना पीना कमाना, ये पेट कमाना पेट के लिए होता है, तो ये वैश्य है, वैश्य मेरे उससे। और सारा शरीर का इन अंगों का जो आधार है, जिसके बल पर ये खड़े हैं, वो है शूद्र, अर्थात मेरे शूद्र का मतलब चरण भगवान के, ये मेरे चरण हैं। तो इसलिए सबसे ज्यादा माननीय चरण ही होते हैं, सबसे अधिक पूजनीय चरण होते हैं। समझना बात को। तो शूद्र का मतलब न जाने कब क्या हुआ, जो लोग नीचे मानने लगे, गलत बात, अपराध है। किसी भी जीव को नीचा नहीं, कोई नीचा ऊंचा नहीं, एक के बिना दूसरा अंग भी अपंग हो जाता है, ध्यान रखना, एक के बिना दूसरा अंग भी अपंग कहलाता है। तो शूद्र हमारे चरण है। तो ये, ये एक व्यवस्था है, किसी को ऊंचा नीचा मानने के लिए नहीं है, एक व्यवस्था है। और ये व्यवस्था सब जगह है। जो हमारे सैनिक, सैनिक हैं, ये क्षत्रिय हैं, समझना, चाहे जन्म उनका ब्राह्मण घर में क्यों ना हो गया हो, लेकिन वो कर्म से क्षत्रिय हैं।
क्षत्रिय।
यदि उनको अगला जन्म मनुष्य का मिला, चाहे वो ब्राह्मण था लेकिन फौज में भर्ती होगा, क्षत्रिय कर्म में आ गया, अब अगले जन्म में वो क्षत्रिय घर में पैदा होगा, क्योंकि उसका स्वभाव क्षत्रिय जैसा बन गया है। तो जिसका जैसा स्वभाव वैसी वहां पर उसको जन्म दिया जाता है।